Welcome back to Vikas Lifestyle. आज हम खड़े हैं इंडियन हैचबैक कार के सामने, जिसका नाम है Hyundai Grand i10 Nios। 2007 में लॉन्च हुई थी और अभी आप इसका 2023 का थर्ड जनरेशन वेरिएंट देख रहे हैं। पेट्रोल और सीएनजी में आती है। रेंज शुरू होती है छः लाख सतहत्तर हज़ार रुपये से और टॉप मॉडल की कीमत है नौ लाख छब्बीस हज़ार रुपये। ए I three code name है इस जनरेशन आई टेन का। इसकी असेंबली इंडिया, टर्की और वियतनाम में होती है। हुंडई किया के बी ए प्लेटफॉर्म पे बनी है ग्रैंड आई टेन nios. तीन साल एक लाख किलोमीटर की वारंटी देती है Hyundai Grand i10 Nios पे, जिसे आप सात साल तक एक्सटेंड करवा सकते हैं। तीन साल का रोड साइड असिस्टेंट भी मिलेगा। अभी आप इसका Aqua Teal कलर देख रहे हैं। Fiery Red, Polar White, Typhoon Silver, Titan Grey, Spark Green का भी ऑप्शन है। डुअल टोन का भी ऑप्शन मिलेगा, जिसमें Spark Green with black roof और Polar White with black roof का भी ऑप्शन मिलेगा। इसमें आपको चार वेरिएंट देखने को मिलते हैं। बेसिक मॉडल एरा, उसके जस्ट ऊपर आता है मैग्ना, ये आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स, और इसके जस्ट ऊपर आएगा टॉप मॉडल एस्टा। सीएनजी का ऑप्शन आपको मैग्ना और स्पोर्ट्स में देखने को मिलेगा। ग्लोबली एनकेप में फाइव में से टू स्टार मिले हैं ग्रैंड आई टेन nios को। फ्रंट में आपको मैकफर्सन स्टड और रियर में आपको कपल टॉरिज्म बीम एक्सल देखने को मिलेगा। आइए बात करते हैं कार के फ्रंट प्रोफाइल की। और यहाँ पे दिए गए new LED DRL, automatic projector headlamps, turn indicator के साथ, न्यू एरा डिज़ाइन में black painted front grille, Hyundai का सैटिन सिल्वर लोगो, बोनट पे डिज़ाइन मिलेगी आपको। यहाँ पे मिलेगा आपको डुअल वाइपर और वॉशर का सेटअप, रूफ रेल्स मिलेंगे आपको, शार्क फिन एंटीना। आइए बात करते हैं कार के साइड प्रोफाइल की। तो यहाँ आपको मिलेंगे 175 60 आर फिफ्टीन साइज़ के स्टील व्हील, फ्रंट में डिस्क और रियर में आपको ड्रम देखने को मिलता है। Electrically adjustable, electric folding outside mirror है टर्न इंडिकेटर के साथ में। 3.8 मीटर लेंथ है, 1.5 मीटर हाइट है। गैस टाइप शॉक एब्जॉर्बर है। यूरो एनकेप ने पाँच में से तीन स्टार दिए हैं ग्रैंड आई टेन nios को। सेफ्टी के अंदर four air bag, ABS, EBD, electronic stability control, DRVM, hill start assist, seat belt reminder, tyre pressure monitoring system, speed sensing auto door lock, impact sensing auto door unlock, immobiliser, centre locking जैसे फीचर्स देखने को मिलेंगे। और यहाँ आपको मिलेगी 37 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी। आइए बात करते हैं कार के रियर प्रोफाइल की। यहाँ मिलेगी आपको ग्रैंड आई टेन की बैजिंग, हुंडई का लोगो, रियर कैमरा, nios की बैजिंग, और यहाँ आपको मिलेगी स्पोर्ट्स वेरिएंट की बैजिंग, कनेक्टिंग टेल लैम्प्स आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ मिलेगा आपको rear reflector, rear parking sensor, exhaust tail pipe.
यहाँ मिलेगा आपको rear defogger, high mount stop lamps, rear wiper का सेटअप आपको एस्टा वेरिएंट से देखने को मिलेगा। आइए बूट ओपन करके देखते हैं। यहाँ आपको मिलेगा 260 लीटर का बूट स्पेस। यहाँ मिलेगा आपको rear parcel tray, triangle, light दी गई हुई है। और यहाँ मिलेगा आपको 14 इंच का steel spare wheel tool kit के साथ में। आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल के देखते हैं। डोर के नीचे स्पीकर्स हैं, बॉटल होल्डर। यहाँ मिलेगा आपको पावर विंडो के बटन्स, थोड़ा स्पेस। और ये है grey fabric upholstery, black fabric upholstery का भी ऑप्शन है। और यहाँ मिलेंगे आपको dual fixed headrest, passenger seat के पीछे पॉकेट्स मिलेंगी। और यहाँ मिलेगा आपको डुअल एसी, 12 वोल्ट का पोर्ट। और यहाँ मिलेगा आपको हैंडल बार, रीडिंग लाइट्स। दूसरी तरफ भी आपको हैंडल बार का ऑप्शन मिलेगा। और ऐसे दिखता है Nios sports का डैशबोर्ड। आइए चलते हैं ड्राइवर सीट पे। Driver side auto down power window मिलेगी। यहाँ मिलेगा speakers, bottle holder, power window के कंट्रोल्स, ORVM के कंट्रोल, लॉक अनलॉक करने का बटन, इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल ORVM का ऑप्शन मिलेगा यहाँ से ही। और यहाँ पे मिलेगा आपको tyre pressure information, height adjustable driver seats है। हाइट के अकॉर्डिंग आप ड्राइवर सीट्स को ऊपर और नीचे कर सकते हैं। और यहाँ मिलेगा आपको tilt steering, multi function steering wheel है Hyundai के लोगों के साथ में। और यहाँ मिलेगा आपको nios की बैजिंग। और यहाँ मिलेगा आपको पैडल्स, बोनेट खोलने का lever, fuse box, traction control, light के कंट्रोल्स, एसी वेंट्स। आइए चलते हैं ड्राइवर सीट्स पे। यहाँ मिलेगा आपको Manual हैंड ब्रेक, दो ग्लास होल्डर। और ये है 5 speed manual transmission, automatic transmission का भी ऑप्शन है। सीएनजी में सिर्फ 5 स्पीड Manual transmission ही आएगा। और यहाँ आपको मिलेगा 12 वोल्ट का पोर्ट, दो यूएसबी पोर्ट। और यहाँ मिलेगा आपको fully automatic temperature control AC, front defogger, rear defogger. और यहाँ मिलेगा आपको डुअल एसी वेंट्स, हजार लाइट। और यहाँ मिलेगा आपको 8 इंच का touch screen infotainment system, support करेगा Android Auto, Apple CarPlay, DRVM, media, voice memo, Bluetooth, USB, rear camera, phone projection, media. यहाँ मिलेगा आपको ग्लव बॉक्स। डैशबोर्ड में शानदार फिनिशिंग देखने को मिलती है। यहाँ आपको मिलेगा मोटर ड्रिवन पावर स्टीयरिंग। यहाँ मिलेगा फ़ोन, वॉल्यूम, इंफोटेनमेंट और वॉइस कंट्रोल, Hyundai का लोगो, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और क्रूज कंट्रोल। यहाँ मिलेगा आपको वाइपर्स के कंट्रोल, लाइट के कंट्रोल, एडजस्टेबल स्टीयरिंग में टिल्ट स्टीयरिंग का ऑप्शन मिलेगा आपको यहाँ पे।
यहाँ मिलेगा आपको 3.5 इंच का मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले। ये दिखाएगा दो ट्रिप मीटर। एसी वेंट के डिज़ाइन बहुत ही यूनिक है। और यहाँ पे मिलेगा आपको passenger side vanity mirror, day night rear view mirror. और यहाँ मिलेगा आपको ड्राइवर साइड सनवाइज़र का ऑप्शन, माइक। आइए बात करते हैं इंजन एंड परफॉर्मेंस की। यहाँ आपको मिलेगा ग्यारह सौ सत्तानवे C C four cylinder inline four valve D O S C one point two kappa petrol engine, जो कि पावर जनरेट करेगा 82 बी एच पी की 6000 आर पी एम पे और टॉर्क प्रोड्यूस करेगा 114 एन एम का 4000 आर पी एम पे। कंपनी माइलेज क्लेम करती है 21 किलोमीटर प्रति लीटर का। और यहाँ आपको मिलेगा Manual 5 गियर का ऑप्शन। आपको Grand i10 Nios कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।